पवन और रितेश की जोड़ी जय वीरू की जोड़ी बनती जा रही है भोजपुरी इंडस्ट्री में। ऑफ स्क्रीन इनके जलवे आपने देखे हैं, अब ऑन स्क्रीन देखने के लिए तैयार हो जाइए। साइको सैया फिल्म आ रही है। फिल्म को पहली बार प्रोड्यूस कर रहे हैं पवन सिंह। जी हाँ, पवन सिंह के चाचा अजीत सिंह का एज ए प्रोड्यूसर नाम है इस फिल्म के पोस्टर में। साथ ही आपको बता दें कि अभय सिन्हा की जो यशी फिल्म है और माँ अम्बा जो कि पवन सिंह का प्रोडक्शन हाउस है, ये दोनों मिलकर ये फिल्म बना रहे हैं। तो ये फिल्म बहुत ही बड़ी फिल्म बनने वाली है। हम इसलिए बहुत बड़ी फिल्म कह रहे हैं, अभी आपने देखा होगा कि यशी फिल्म की एक फिल्म रिलीज़ हुई, इस फिल्म का नाम है दुल्हन वही जो पिया मन भावे। ये फिल्म का जो स्केल आपने देखा होगा कितनी बेहतरीन ढंग से शूट किया गया है, बड़े बड़े देशों में जाके शूट की गई है फिल्म को। तो आपको बता दें कि कुछ ऐसा ही हाल साइको सैया का भी होने वाला है। हो सकता है कि फिल्म की आउटडोर शूटिंग भी हो, अभी इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जब साइको सैया नाम ही है तो आप समझ सकते हैं कि फिल्म कैसी होगी। साइको सैया एक लव ट्रायंगल मूवी होगी प्लस एक्शन, क्योंकि पवन सिंह है तो एक्शन तो होना ही है। रितेश पांडे के लिए बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। जी हाँ, रितेश पांडे की अब तक की जितनी फिल्में आई हैं कुछ खास कमाल नहीं कर पाई हैं। वो गानों में जितने हिट रहे हैं फिल्मों में उतने ही बड़े फ्लॉप साबित हुए हैं। लेकिन हो सकता है कि पवन सिंह का साथ मिलते ही वो फिल्मों में भी चमक पड़े। जी हाँ, अब तक का उनका फिल्मी करियर कुछ खास नहीं रहा है, लेकिन हो सकता है कि पवन सिंह का साथ पाकर इन्हें भी फिल्मों में कामयाबी का स्वाद मिल जाए। खैर, अब हम बात कर लेते हैं फिल्म की हीरोइन डिम्पल सिंह की। जी हाँ, डिम्पल सिंह जब से मीठा मीठा बात है कमरिया लॉकडाउन में आया था तभी से फिक्स हो गया था ये पवन सिंह के साथ कोई ना कोई फिल्म में तो ज़रूर दिखेंगी। अब पवन की पहली प्रोडक्शन फिल्म में डिम्पल सिंह नज़र आएंगी। वैसे डिम्पल सिंह के फिल्मी करियर पर भी आप अगर ध्यान देंगे तो कुछ खास हिट इनके हिस्से भी नहीं है। अब अगर पवन सिंह के साथ ये फिल्म इनकी हिट होती है तो फिल्मों में भी ये फिट हो ही जाएंगी। तो आप ये कह सकते हैं कि डिम्पल आने वाले वक्त में अक्षरा, काजल या आम्रपाली नेक्स्ट टू बी हो सकती हैं। खैर, अब हम आगे बढ़ते हैं और फिल्म के ज़रा और भी चीज़ों के बारे में बात कर लें तो यह फिल्म हर एक मायने में खास होगी।
वो इसलिए क्योंकि यहाँ PAWAN SINGH कई टैलेंट यानी कई हिडन टैलेंट और कई ऐसे टैलेंट जिन्हें भोजपुरी इंडस्ट्री में मौका मिलना चाहिए उन्हें भी देंगे। इस फिल्म से जुड़ी हुई हर इंफॉर्मेशन हम आपको देंगे ही। साथ ही ये बता दें, मुंबई में इसका मुहूर्त किया गया और अब इस फिल्म की जल्द से जल्द शूटिंग भी स्टार्ट कर दी जाएगी। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।